नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में इकोनॉमी के एक टर्म या फिर कहीं के कॉन्सेप्ट स्टैगफ्लेशन ये क्या होती है इसको जानने वाले हैं। साथ ही साथ इससे रिलेटेड जो Recession है और जो Inflation है इन दोनों को भी हम कवर करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के बारे में मैं आप लोगों को बता देता हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक इमेज भी आपको देखने को मिलेगी जहां पर ये एक बलून है, बलून यहां पर लिखा हुआ द इकोनॉमी और ये बलून बलून के ऊपर लिखा हुआ है Inflation. यानी इस इमेज से अगर आप समझ पाओ तो समझ लेना कि इकोनॉमी को चूस जाता है Inflation, यानी कि खत्म कर देता है इकोनॉमी को अगर Inflation ज्यादा बढ़ा तो। ये काफी अच्छी इमेज मुझे लगी ताकि इससे कॉन्सेप्ट की कहीं ना कहीं आपको थोड़ी बहुत तो क्लियरिटी आए कि Inflation बहुत ज्यादा खतरनाक है इकोनॉमी के लिए। Inflation क्या, ये Recession, ये स्टैगफ्लेशन, ये स्टैगफ्लेशन तो एक मिक्सचर है, इसको हम ऐसे कहेंगे मिक्सचर है इन सब चीजों का, Inflation का, Recession का, इन सब चीजों का एक मिक्सचर हम इसको कह सकते हैं। खैर, अभी क्या हुआ है, विश्व भर में यानी पूरी दुनिया के अंदर जो सेंट्रल बैंक्स हैं वो ये डिसाइड करने में लगी हैं कि नीतियां बनाने का प्रयास, ऐसी नीतियां, ऐसी पॉलिसी बनाने का विकास कर रही हैं कि जो अमेरिका सहित कुछ उन्नत अर्थव्यवस्थाएं, जो डेवलप्ड इकोनॉमी है, वहां पर मुद्रास्फीति यानी Inflation जो है वो बढ़ी हुई है। अब Inflation जो है वो Recession में ना बदल जाए, यानी मंदी में ना कन्वर्ट हो जाए, उसको नियंत्रित मतलब कि मंदी में कन्वर्ट किए बिना, तो यहां पर ऐसी पॉलिसीज बनाने का वो निर्माण कर रहे हैं। साथ ही साथ जो एक्सपर्ट्स हैं, इकोनॉमी के जो एक्सपर्ट्स हैं, वो कह रहे हैं कि आने वाले टाइम में, निकट भविष्य के अंदर स्टैगफ्लेशन की भी संभावना है, और ये बात द हिंदू न्यूज़पेपर में कवर की गई है। खैर, अब आपको समझना है ये स्टैगफ्लेशन क्या होता है। Inflation, Recession, यहां पर आपके सामने लिखा है Inflation, Recession और स्टैगफ्लेशन। Inflation को बोलते हैं मुद्रास्फीति, यहां पे लिखा हुआ ना मुद्रास्फीति। Recession, Recession का मतलब होता है मंदी। अच्छा, अब मंदी तो समझ ही गए होंगे कि मार्केट के अंदर मंदी आ चुकी है, फिर वो कहते हैं ना कि अरे बेरोजगारी बढ़ रही है क्योंकि मार्केट के अंदर काम नहीं है, मंदी आ चुकी है। तो ये मंदी से भैया सबको डर लगता है, हर एक इंडिविजुअल पर्सन को भी और हर एक कंट्री को भी इस मंदी से डर लगता है, क्योंकि अगर ऐसी स्थिति आई तो भाई साहब हर एक इंसान जहां पर जो काम लगा हुआ है उसकी जो जॉब होती है उसको खतरा आ जाता है और बहुत सारे लोग अनएम्प्लॉयमेंट होने स्टार्ट हो जाते हैं। तो अब यहां पर एक ऐसी सिचुएशन बनने वाली है कि जो एक्सपर्ट्स हैं, जो इकोनॉमिक एक्सपर्ट हैं, वो कह रहे हैं कि आने वाले टाइम में, आने वाले फ्यूचर के अंदर स्टैगफ्लेशन की जो सिचुएशन है वो हो सकती है, ऐसी संभावना उनके द्वारा जताई जा रही है। खैर, हम जान लेते हैं ये स्टैगफ्लेशन क्या है। स्टैगफ्लेशन थोड़ा बहुत हम इसके बैकग्राउंड के बारे में बात करते हैं। देखिए, स्टैगफ्लेशन इसका मतलब होता है कीमतों का एक साथ इंक्रीज होना और जो ग्रोथ रेट है उसको एक तरीके से वो रुक जाना, ग्रोथ है किसी देश की वो रुक जाना। तो यहां पर ये एक तरीके से स्टैगफ्लेशन होती है, मतलब कि ग्रोथ तो बढ़ नहीं रही, साथ ही साथ इसमें जो प्रोडक्शन, जो कोई भी प्रोडक्ट है उसकी जो वैल्यू है वो इंक्रीज हो रही है। तो ये कहीं ना कहीं ऐसी सिचुएशन क्रिएट कर देता है कि लोगों के या फिर किसी देश में वहां पर अनएम्प्लॉयमेंट ये सब चीजें बढ़ने लग जाती हैं। अब स्टैगफ्लेशन जो शब्द है, जो वर्ड है, वो सबसे पहले नवंबर 1965 के अंदर यूनाइटेड किंगडम यानी यूके में जो कंजर्वेटिव पार्टी के जो सांसद Iain Macleod उनके द्वारा ये गढ़ा गया था या फिर यूज किया गया था। इसे अर्थव्यवस्था की इस मतलब कि जो स्टैगफ्लेशन है एक ऐसी स्थिति के रूप में मतलब बताया जाता है जहां विकास दर धीमी हो जाती है, यानी जो ग्रोथ रेट है वो लो हो जाती है या फिर रुक जाती है, और बेरोजगारी जो है वो लगातार ऊंचे स्तर पर बढ़ती रहती है, और Inflation या फिर कहें मूल्य स्तर में एक ही समय में ऊंचा रहता है। यानी Inflation का मतलब होता है जो किसी भी प्रोडक्ट, जो भी कोई भी प्रोडक्ट है उसकी वैल्यू इंक्रीज होते रहना, और यहां पर जो ग्रोथ रेट है किसी भी देश की जो जीडीपी है वो नीचे की तरफ आना या स्लो हो जाना या अब बढ़ना ही नहीं। तो ऐसी सिचुएशन, ऐसे मिक्स रूप को एक तरीके से कहा गया है स्टैगफ्लेशन। स्टैगफ्लेशन बहुत ज्यादा एक खराब सिचुएशन होती है किसी भी देश के लिए, और यह स्थिति अर्थव्यवस्था के लिए बहुत ज्यादा खतरनाक होती है। आमतौर पर जो कम विकास की जो स्थिति में केंद्रीय बैंक, अब क्या होता है कि आप कभी भी देख लेना किसी भी देश के अंदर, या फिर हम भारत की ही बात करते हैं, अगर यहाँ पर आपको ग्रोथ रेट अगर ज्यादा नहीं दिख रही है तो यहाँ का जो सेंट्रल बैंक है यानी भारत का जो सेंट्रल बैंक है आरबीआई, आरबीआई क्या करेगा, कुछ ऐसी नीतियां बनाएगा, नीतियां ऐसी बनाएगा कि लोगों को वो जो लोन देगा तो वहां पर वो ब्याज दर कम लेगा, मतलब उसके अंदर इनका जो ब्याज दर है उनको कम कर देगा, और साथ ही साथ या फिर कोई भी आ, रुपया जो है वो कोई भी इंसान अपना रुपया जो बैंक में जमा कराएगा उसको रुपया, उसको इंटरेस्ट रेट ज्यादा देना स्टार्ट कर देगा। तो ये सारी चीजें जो है, नीतियां जो है वो एक सेंट्रल बैंक के द्वारा अपनाई जाती हैं ताकि एक इकोनॉमी के अंदर, इकोनॉमी के अंदर क्या है, एक जो साइकिल है पैसे की या फिर ग्रोथ की वो चल पड़े। कैसे चल पड़ेगी, देखिए ये आरबीआई है, इसने पैसा दिया एक व्यक्ति को, एक पर्सन को, अब इसके पास पैसा आया तो इसने कोई काम स्टार्ट कर दिया, इसने कोई काम स्टार्ट कर दिया तो यहां पर ये एक साइकिल चल पड़ी काम स्टार्ट करने का, यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट हुआ, ये जनरेशन हुआ, इसके पास कुछ रुपया आया, वो रुपया बैंक में गया, तो यहाँ पर ये एक ग्रोथ साइकिल जो है या फिर एक जो इकोनॉमी की जो साइकिल है वो चल पड़ती है। और ये सारा डिपेंड करता है ये सेंट्रल बैंक जो है वो कैसी नीतियां लेकर आता है। अब इंटरेस्ट रेट जो है या फिर कहें ब्याज दर है कि आपको बहुत कम ब्याज दर के ऊपर लोन प्रोवाइड करवाया जा रहा है, ऑब्वियसली पर्सन जो है यहाँ पर लोन लेना प्रेफर करेगा ताकि वो अपना काम चला सके। लेकिन ये भी एक जो सिचुएशन, ये भी एक जो पॉलिसी है वो काफी ज्यादा खतरनाक हो गई है आज की डेट में। वो ऐसा हो गया है कि ये जो उपाय हैं कीमतों को बढ़ाते हैं और मुद्रास्फीति का कारण बनते हैं, यानी ये भी जो चीजें हैं वो Inflation का कारण बन जाती हैं।
ये ऐसा क्यों बोला गया? देखिए, अभी जो कोविड नाइनटीन जो सिचुएशन अभी जैसे गुजरे हैं, तो जैसे ही कोविड नाइनटीन आया था, लॉकडाउन लगा दिया गया था, हर एक कंट्री के अंदर जैसी सिचुएशन हमें देखने को मिली थी, तो हर एक कंट्री की बात करेंगे तो वहां पर ग्रोथ है वो बहुत कम हो गई थी, क्योंकि हर तरफ आप देखेंगे तो लॉकडाउन था, कोई भी किसी भी देश में आन जा नहीं रहा था, तो टूरिज्म तो एकदम खत्म हो गया था, लोग अपने घरों में थे, कहीं पर भी उनका ट्रैवल नहीं हो रहा था, तो ऑयल के ऊपर भी काफी ज्यादा मतलब प्रभाव पड़ा था। जो ऑयल एक्सपोर्टिंग कंपनी जो देश हैं ओपेक जिनको कहा जाता है, अभी उनकी बात करेंगे तो वहां पर उनसे कोई ऑयल परचेज नहीं कर रहा था, तो इससे उनके ऊपर प्रभाव पड़ना स्टार्ट हुआ। लेकिन जैसे ही कंपनी मतलब कि जैसे ही कोविड नाइनटीन खत्म होता है, लॉकडाउन ओपन होता है, लोगों का बाहर आना होता है, तो सरकार ने सोचा, हर ये अपने ही देश की बात नहीं कर रहा हूं, भारत सरकार की बात नहीं कर रहा हूं, ये बाकी के जो विश्व के जो वर्ल्ड के भी सारे के सारे देशों की बात कर रहा हूं, तो यहाँ की जो गवर्नमेंट ने सोचा क्यों ना अब लोगों को अब इकोनॉमिक एक्टिविटीज में जल्दी लाया जाए और जल्दी से जल्दी ग्रोथ रेट इंक्रीज की जाए अपने ही देश की। तो ये क्या काम करते हैं, अपने सेंट्रल बैंक को कहते हैं कि आप जल्दी से जल्दी लोन जो है वो सस्ता कर दीजिए ताकि लोगों के पास पैसा पहुंचे, पैसा पहुंचे कि वो काम में लगाएंगे, काम में लगाएंगे तो एक एक्टिविटी जो है वो एक साइकिल जो है वो चल पड़ेगी। तो ऐसा ही हर बैंक, हर देश का ये बैंक काम करते हैं। लेकिन ये जो पॉलिसी है वो उल्टी पड़ जाती है। उल्टी ऐसे पड़ जाती है कि बैंक ने तो पैसा दे दिया, अब एक व्यक्ति इसके पास पैसा आया, इसके पास पैसा आया तो इसने काम करने की सोची, अब इस काम को स्टार्ट करने के लिए उसको रॉ मटेरियल तो चाहिएगा, या फिर कोई भी काम के लिए कुछ ना कुछ चीजें तो जरूरत होती है। अब ये रॉ मटेरियल है वो कहीं ना कहीं से तो लेगा, अब वो जहां से लेगा तो वहां पर वो एट ए टाइम तो तैयार नहीं मिलेगा ना भाई। आपने तुरंत लॉकडाउन होते ही पैसे देने स्टार्ट कर दिए या फिर लोन देना स्टार्ट कर दिया, लेकिन रॉ मटेरियल बनने में तो टाइम लगेगा। तो इससे इसके पास तो पैसा पहुंच गया, अब इसके पास पैसा पहुंच गया तो ये रॉ मटेरियल खरीदने के लिए बोला कि मैं तुझसे ज्यादा पैसा दे दूंगा, मुझे जल्दी प्रोवाइड कर दे। तो इससे क्या होगा कि कीमतें और बढ़ने लग जाएंगी, तो ये सिचुएशन जो है वो और ज्यादा खतरनाक बन जाती है। इसको एक तरीके से सॉल्यूशन के रूप में देखा जा रहा था, लेकिन आज की डेट में ये सॉल्यूशन कम, यहां पर खतरनाक सिचुएशन में इसको कंसीडर किया जाने लगा। क्लियर हुआ? अब स्टैगफ्लेशन का जो मुद्दा है इसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए 1970 की बात है, उसकी शुरुआत में या मध्य में ओपेक जो यानी कि ओपेक क्या होते हैं, the organisation of petroleum exporting countries, जो दुनिया में एक एक तरीके का ये कार्टेल सिस्टम है। कार्टेल का मतलब एक ग्रुप है जो डिसाइड करता है कि कितना हमें ऑयल का प्रोडक्शन करना है, कितना हमें बेचना है, कितना हमें कम करना है, कैसे हमें अपने प्राइस के अंदर इंक्रीज करना है, कैसे डिक्रीज करना है, तो ये सारे ये ओपेक करता है। तो अभी जैसे मैंने आप लोगों को बताया भैया इनकी हालत बुरी हो गई थी कोविड नाइनटीन के अंदर। कोविड नाइनटीन के अंदर लोग अपने घरों में थे, वो पेट्रोल का इतना यूज नहीं कर रहे थे, यूज नहीं कर रहे तो भैया तो ये जो प्रोडक्शन निकाल रहे थे, जो बैरल यानी जो कच्चा तेल जो निकल रहा था उनको कोई खरीद नहीं रहा था। हालत तो ऐसी हो गई थी इन देशों की, तो भैया इन्होंने कहा था कि हमारे पास जो तेल जो हम निकाल रहे हैं, हम किसी जगह पे उसको हम स्टोर भी कर रहे हैं, यहाँ पर हम स्टोर भी कर रहे हैं, तो हमें खर्चा ज्यादा पड़ रहा है, तो आप एक काम कर लीजिए ना, आप ये स्टोर किया हुआ तेल ही हमसे ले लीजिए बहुत कम रेट पे। तो कहा जाता है कि जीरो डॉलर के ऊपर भी तेल जो है वो बिकने की नौबत आ गई थी, मतलब कि ऐसा नहीं था, मतलब बहुत कम प्राइस हो चुका था। तो इन्होंने कहा था कि कम से कम सबसे तेल तो ले लीजिए, तो किसी भी देश ने इनसे ये तेल लेना मना कर दिया था। अब जब लॉकडाउन ओपन हुआ तो इन्होंने क्या कहा कि भैया जो हमें नुकसान हुआ था ये स्टोर करने के लिए हमें जो खर्चा देना पड़ा था, तो भैया वो तो हम वसूलेंगे। तो इन्होंने जो ओपेक है, इन्होंने कहा कि भैया हम जो है अपने तेल का प्राइस जो प्रति बैरल है हम इसको इंक्रीज कर रहे हैं और प्रोडक्शन हम कम रख रहे हैं। अभी हाल ही में जैसे जो कंफ्लिक्ट जो चल रहा है रूस और यूक्रेन के बीच में, तो यहां पर अमेरिका ने सऊदी अरेबिया जो ओपेक है इनको कहा कि आप एक काम कर दीजिए, प्रोडक्शन को बढ़ा दीजिए। दो लाख बैरल जो है प्रोडक्शन की बात की गई है बढ़ाने की, जिससे क्या होगा कि आने वाले टाइम में कहा जा रहा है कि तेल की जो प्राइस है वो कम हो सकती है हमारे देश के अंदर भी, क्योंकि अब प्रोडक्शन बढ़ने वाली है। तो अब तक इन्होंने कोई प्रोडक्शन बढ़ा नहीं रखी थी, लगभग लगभग चार लाख बैरल जो है वो ये प्रोडक्शन कर रहे थे। तो जिससे क्या हो रहा था कि इन्होंने प्राइस भी ज्यादा रख रखे थे, प्राइस ज्यादा रख रखे थे, तो लोग जो देश हैं इनसे जो प्रोडक्शन जो एक्सपोर्ट कर रहे थे जिन भी देशों को, तो उनको और ज्यादा पे करना पड़ रहा था, तो वहां पर महंगाई इंक्रीज हो रही थी। तो सबसे बड़ा रीजन यहां पर निकल कर आता है ओपेक के कारण जो इन्होंने जो प्राइस है पेट्रोल के जैसे कंट्रोल कर रखे थे, कीमतों को इन्होंने बढ़ा दिया, तेल की कीमतें किसी भी दूसरे देश के अंदर बढ़ गई थी। ऑब्वियसली रॉ मटेरियल का प्राइस बढ़ेगा तो जो एक तरीके से आपके सामने प्रोडक्ट एक्चुअल जो प्रोडक्ट निकल कर आएगा उसकी भी तो वैल्यू बढ़ी हुई मिलेगी ना। और एक और तेल की कीमतों में जो है वृद्धि, और अधिकांश जो पश्चिम देश हैं, आप यूरोपियन कंट्रीज को देखिए, आप वेस्टर्न कंट्रीज को देखिए, वहां पर ठंड है, ठंड रहने के कारण क्या है, ज्यादातर वहां पर जो कंट्रीज हैं वो तेल के ऊपर डिपेंडेंट है। अब तेल के ऊपर डिपेंडेंट के कारण जो है इनकी पूरा का पूरा जो डेवलपमेंट है वो इसके कारण हैम्पर हुई, इनके कारण जो है वो गड़बड़ा गई सारी की सारी। और दूसरी ओर तेल की कीमतों में वृद्धि के कारण यहाँ पर Inflation की स्थिति भी उत्पन्न हो गई। प्रोडक्शन जो है एक तरीके से यहाँ पर जो किसी भी मतलब तेल की कीमतें बढ़ी, तेल की कीमतें बढ़ने पर कोई भी प्रोडक्ट है आप देख लीजिए, अगर हमारे देश के अंदर पेट्रोल के प्राइस हटा लीजिए, क्योंकि ज्यादातर डीजल की प्राइस इंक्रीज होने से किसी भी चीज का प्राइस जो है वो, आप कोई भी चीज दूध का प्राइस ले लीजिए वो भी इंक्रीज हो जाएगा, क्योंकि सारी चीजें जो है वो एक दूसरे से कहीं ना कहीं रिलेटेड होती हैं। तो मुद्रास्फीति तो बढ़ी बढ़ी, इससे मुद्रास्फीति के कारण क्या होता है, यानी Inflation तो इंक्रीज हुआ, जो वस्तुएं हैं, जो प्रोडक्ट हैं, जो भी चीजें हैं, जो सामान है, वो भी महंगी हो गई थी। क्योंकि क्यों हो गई थी? ए, ये जो ए है, यहाँ पर एक चीज ले लेता हूं, यहाँ पर बी है, और इन दोनों के बीच में कुछ ना कुछ तो डिस्टेंस होगा। अब इस डिस्टेंस को कवर करने के लिए, इस डिस्टेंस को कवर करने के लिए जो भी ट्रांसपोर्ट यानी जो ट्रक जो चलाए जाते हैं उनमें तेल तो लगता है। अब तेल की कीमतें बढ़ गई, तेल की कीमतें बढ़ गई तो यहाँ पर जो प्रोडक्ट इन ट्रक्स के अंदर होता है उनकी कीमतें भी बढ़ा दी बढ़ा दी जाती हैं। और अल्टीमेट जो यहाँ पर जो कस्टमर होता है, जो कस्टमर होता है भैया वो पिसता है यहाँ पर, उसको और ज्यादा प्राइस यहाँ पर देना पड़ता है। उदाहरण के लिए वर्ष 1974 में तेल की कीमतें लगभग 70% वृद्धि हुई थी, जिसके कारण जो है Inflation में काफी ज्यादा वृद्धि देखने को मिली थी। तो ये होती है आपके सामने स्टैगफ्लेशन। आप आप देखेंगे जीडीपी जो है वो नीचे जाती है, अनएम्प्लॉयमेंट ऊपर आ जाता है, डिमांड नीचे जाती है, Inflation इंक्रीज हो जाता है, यानी Inflation यानी वस्तुओं का जो रेट है वो वो हाई हो जाता है। तो ये सब चीजें आपको देखने को मिलती हैं स्टैगफ्लेशन के कारण। अब स्टैगफ्लेशन क्यों हो रहा है, क्यों ऐसी चिंताएं जताई जा रही हैं? तो सबसे पहले मैंने आपको बताया कि कोविड नाइनटीन के कारण, कोविड नाइनटीन के कारण जैसी जैसी नीतियां जो किसी भी देश के सेंट्रल बैंक के द्वारा अपनाई गई वो उनके विपरीत जा पड़ी। मैंने कहा ना कि भाई किसी भी देश में अगर इकोनॉमिक एक्टिविटी इंक्रीज करनी है तो वहां का जो सेंट्रल बैंक है, जो सेंट्रल बैंक है वो क्या करेगा, ब्याज दरों को कम कर देगा। तो वहां पर जो पर्सन है वो ब्याज लेना स्टार्ट कर देगा, ब्याज लेना स्टार्ट करेगा तो ये अपने काम में लगाएगा या फिर कहीं पर भी एक्टिविटी स्टार्ट करेगा जिससे किसी को रोजगार मिलेगा, एम्प्लॉयमेंट होगा, रॉ मटेरियल के पास जाएगा तो वहां पर यानी इससे एक तरीके से जो एम्प्लॉयमेंट है वो जनरेट होता है, एक साइकिल चल पड़ती है। लेकिन ये कोविड नाइनटीन के कारण हर देश को एक होड़ लग गई थी कि हम अपनी इकोनॉमी को जल्दी उठाएंगे, हम अपनी इकोनॉमी को जल्दी उठाएंगे। ये जो होड़ मची ना, इन्होंने जो पैसा इन किसी भी पर्सन को दिया, लोन सस्ता करके जो दिया, भाई इनको काम तो करना था लेकिन काम करने के लिए रॉ मटेरियल तो चाहिए था। अब रॉ मटेरियल तो रातों रात तो नहीं बन सकता। अरे आप पैसे तो किसी को रातों रात दे सकते हो, लेकिन जो माल है, जो माल है उसको बनने में टाइम तो लगेगा ना। और हर एक के पास पैसा आ जाएगा और माल कम है, हर कोई ये चाहेगा कि ना उसके पास माल जल्दी पहुंचे। तो ये क्या काम करेगा, इस माल की कीमतों को, मतलब कि जो एक्चुअल जो प्राइस है, सौ रुपया प्राइस है, वो कहेगा कि भैया मुझे डेढ़ सौ में दे दे, कोई इसको दो सौ में लेने की कोशिश करेगा, क्योंकि उनके पास ये जो प्रोडक्शन है इस माल की वो तो कम है ना, ये तो आने वाले टाइम में धीरे धीरे बढ़ेगी। तो हर देश ने ये काम करने की कोशिश की, जिसके कारण क्या हुआ, जो उनकी जो मौद्रिक उपाय हैं वो मुद्रास्फीति में इसको तीव्र उछाल की ओर लेकर चले गए। तो ये सबसे बड़ा एक रीजन हमें देखने को मिला कोविड नाइनटीन के कारण। फिर भैया रही सही कसर, ये रूस यूक्रेन के जो युद्ध है इन्होंने कंप्लीट कर दी। देखिए आपको एक चीज समझनी होगी, जो भैया रूस है, रूस से रूस से जो तेल निकलता है, रूस भैया तेल का बहुत बड़ा उत्पादक देश है, तो यहाँ पर जो इससे तेल निकलता है, जो यूरोपियन कंट्रीज है, गैस और तेल वो रूस से ही लेती हैं। अब यूरोपियन कंट्रीज में अपना घर गर्म करने के लिए जिस गैस का यूज किया जाता है वो रूस से निकल के आती है।
अब रूस से निकल के आती है, उन्होंने लगा दिए सैंक्शन रूस के ऊपर। अब जैसे सैंक्शन लगे तो वो अब मजबूर हो गए ना बेचारे कि भैया हम गैस तो ले नहीं सकते, गैस नहीं ले सकते, तो वहां पर महंगाई बढ़ चुकी है। काफी सारे यूरोपियन कंट्रीज में महंगाई बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है, जिसके कारण आप समझिए किसी भी घर को, एक फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूं, वहां पर सौ रुपए में, आप हमारे देश की करेंसी से समझिए, वो सौ रुपए की गैस लेते थे। अब सौ रुपए की गैस लेकर वो अपने घर को पूरे दिन जो है वो गर्म रखते थे, क्योंकि वहां पर ठंड पड़ती है। अब जो ये गर्म रखते थे, अब यहाँ पर सैंक्शन लगे रूस के ऊपर, ये जैसी सैंक्शन लगे रूस के ऊपर, ये जो सौ रुपए वाली जो गैस है आज की डेट में इनको लगभग लगभग तीन सौ रुपए में जाके पड़ने लगे। अरे इतना ज्यादा इंक्रीज, तो यहाँ पर हालत हो गई खराब भैया। और ऊपर से फूड क्राइसिस और हो गए यहाँ पर, फूड क्राइसिस इस यूक्रेन की वजह से, क्योंकि यहाँ पर ये अनाज सबसे ज्यादा प्रोडक्ट मतलब कि इसका प्रोडक्शन करता है, यहाँ पर अनाज यानी कि गेहूं जो है वो ज्यादा होता है, और ये बाकी के यूरोपियन कंट्रीज में एक्सपोर्ट करता है। लेकिन भाई साहब रूस ने कर रखा है इसके ऊपर अटैक, तो यहाँ से अनाज भी निकल के नहीं आ रहा। और दूसरी ओर आपने देखा होगा जैसे हाल हुआ हुआ है श्रीलंका का, श्रीलंका का ऐसे हुआ, एक तो कोविड नाइनटीन में उनका टूरिज्म मर गया, क्योंकि श्रीलंका टूरिस्ट कंट्री एक तरीके से, वो कौन सा प्रोडक्ट निकालते हैं भैया वहां से, कुछ नहीं, सिर्फ एक टूरिस्ट कंट्री है। अब टूरिस्ट कंट्री होने के कारण कोविड नाइनटीन में कोई आया नहीं उनके पास। अब आते कौन उनके पास, आते हैं सबसे ज्यादा रशियन। अब रशियन आते हैं तो भैया वो अपने पैसे रूबल जो है वो वहां पर खर्च करके जाते हैं। अब कोविड नाइनटीन हुआ खत्म, भैया श्रीलंका को लगा कि हमारी इकोनॉमी फिर से ग्रो करेगी, रही सही कसर, फिर इसके बाद इनका बीच में युद्ध स्टार्ट होता है, तो उनकी हालत हो जाती है खराब। वो या इनकी इतनी इकोनॉमी खराब हो जाती है तो वो बुरा हाल बिल्कुल एकदम लॉकडाउन वाली सिचुएशन, फिर से इमरजेंसी की सिचुएशन वहां पे फिर से लग जाती है। तो ये कसर आप देखेंगे ना, तो यूक्रेन और रूस के बीच में जो युद्ध हो रहा है वो इस सिचुएशन को और ज्यादा वर्स यानी कि बहुत ज्यादा खराब कर रहा है। तो इसके कारण जो एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने कहा कि भैया स्टैगफ्लेशन की स्थिति जो है वो इनके कारण भी ही होने वाली है। अब यहाँ पर जो बोला गया है, देखिए जो संघर्ष है, जो युद्ध है, उसके कारण तेल, गैस और जो फूड है, मतलब कि फूड ग्रेन्स हो गए, जो खाने वाले जो तेल हैं, एडिबल ऑयल्स हो गए, जो फर्टिलाइजर्स हैं, देखिए फर्टिलाइजर्स ये आपको ध्यान रखना है। अमेरिका ने अभी हाल ही में बोला है कि भैया हमने रूस के ऊपर जो फर्टिलाइजर है उनके ऊपर कोई भी सैंक्शन नहीं लगाया, ले लो भैया। अब देखो ये एक मुझे काफी एक अच्छी चीज लगी भाई, जो रशिया है, रशिया है, इनकी पूरी पावर है, इनकी धाक है भाई इनकी, एक तरीके से समझो इन्होंने लड़ाई कर ली, इन्होंने पता था कि भैया अगर हम हमारे ऊपर सैंक्शन लगाओगे तो ये वो हाल है, हम तो डूबेंगे सनम, लेकिन साथ में तुम्हें भी ले डूबेंगे। भैया आपने सैंक्शन लगाया इनके ऊपर, अब डिपेंड करते हो इनके ऊपर, क्योंकि फर्टिलाइजर ये प्रोवाइड करते, तेल ये प्रोवाइड करते, गैस ये प्रोवाइड करते, तो कहता भैया हमसे जाओगे कहां पर, क्योंकि अभी आप देखेंगे तो तेल के ऊपर, तेल के ऊपर यहाँ पर सैंक्शन इसके ऊपर लगे हुए हैं। कनाडा में एक तरीके से स्ट्राइक चली हुई है, टॉप जो आप कंट्रीज देखेंगे ना तेल में, तो क्या रूस, कनाडा ये आते हैं। रूस में तो भैया चली हुई है सैंक्शन, तो ये तेल नहीं ले पा रहे। कनाडा जो है, जो एक तरीके से अमेरिका का एक वो कह सकते हैं कि घनिष्ठ मित्र है, उसी की बोली बोलता है, उसी का तोता है ये। तो यहाँ पर इनमें चल गई स्ट्राइक। तो ये दो सबसे बड़े देश जो तेल का प्रोडक्शन देते हैं, जो यूरोपियन कंट्रीज है, वहां पर तो ये हाल हो गया। यहां से तेल नहीं निकला रत्ती भर भी तेल नहीं निकला, ऊपर से रही सही कसर। यहाँ पर ये बोले कि भैया जो आप फर्टिलाइजर जो देते हो वो फर्टिलाइजर भी रशिया से सबसे ज्यादा निकल के आता है। अब सैंक्शन इन्होंने, अमेरिका ने बोला कि भैया हमने तो कोई सैंक्शन लगाया ही नहीं, आप कृपया करके जो भी कंपनीज है, जो प्राइवेट कंपनीज है, आप फर्टिलाइजर जो है वो यूएसए, जो रशिया से उससे ले सकते हो। तो यहाँ पर एक खुद यूएसए को एक स्टेटमेंट जारी करनी पड़ रही है। तो जो फर्टिलाइजर है उन वस्तुओं में सब में वृद्धि हो गई थी, जिसके कारण क्या है, मुद्रास्फीति को नियंत्रण करने के लिए एक तरीके से जो कठिन स्थिति का सामना करना पड़ रहा है। और जब मांग आधारित नहीं है, एक तरीके से जो डिमांड है वो कहीं ना कहीं अनस्टेबल है, उसको तो आप देखिए कहीं ना कहीं आप उसको इंक्रीज कर सकते हो। आप उनको पैसा दीजिए, आप उनके मौद्रिक जो स्थिति है, मौद्रिक जो नीति है, आप उसमें लेके आइए, उनको पैसा दीजिए, तो वो मांग तो इंक्रीज हो जाएगी। लेकिन आप सप्लाई कहां से इंक्रीज करोगे भाई? आपने डिमांड तो इंक्रीज कर ली, डिमांड तो इस डिमांड को पूरा करने के लिए कहीं ना कहीं से सप्लाई तो होगी, वो सप्लाई बैठा रशिया। अब रशिया के पास तो आप लगा के बैठे हो सैंक्शन, ऊपर से यूक्रेन के ऊपर चला हुआ है युद्ध, रशिया यूक्रेन के युद्ध, तो कोविड, तो ये जो सिचुएशन है वो सप्लाई को बाधित कर दिया, सप्लाई को बाधित कर दिया, तो ये सबसे चीजें जो है वो और ज्यादा खराब हो गई इनके लिए। अब आगे की राह क्या हो सकती है? देखिए आगे की राह तो यही बोला गया है कि जो पॉलिसी मेकर्स हैं, वो जो पॉलिसीज हैं उनको आपको एक काफी लंबे टाइम तक चलाना पड़ेगा। कुछ एक जो आ, कह सकते हैं कि जो छोटी कंपनीज हैं आ, उनको आपको काफी टाइम तक सपोर्ट करना पड़ेगा, तब जाके जो है वो सिचुएशन शायद उनके लिए नॉर्मल हो सके। और भी इनमें बोला गया कि आप विवेकपूर्ण नीतियों का सामान्यकरण यानी कि नॉर्मलाइजेशन तरीके से इनका यूज करिए, आपको पॉलिसीज अच्छी बनानी पड़ेंगी, एक तरीके से इन सब चीज के आपको फोकस करना पड़ेगा। लेकिन देखते हैं कि आने वाले टाइम में इन सब चीजों को कैसे टैकल किया जा सकता है। तो एक जो स्टैगफ्लेशन है, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि स्टैगफ्लेशन, Inflation, Recession, ये सब चीजें क्या होती हैं। खैर Recession मैंने आप लोगों को नहीं बताया, Recession एक मंदी का कारण होता है। मंदी यानी कि सब तरीके से आप समझिए किसी भी कंट्री के अंदर मंदी आती है तो उसकी इकोनॉमिक या फिर कहें कि उसकी जो ग्रोथ रेट है वो मर जाती है, वो बहुत सिचुएशन खराब होती है, मंदी से उभरने में बहुत टाइम लग जाता है, अनएम्प्लॉयमेंट जनरेट होता है, लोगों की हालत बहुत खराब हो जाती है। तो किसी भी देश में मैं खैर उम्मीद करता हूं कि Recession यानी मंदी जैसे हालात या Inflation या स्टैगफ्लेशन तो आए ना। खैर Inflation तो बहुत सारे देशों में आया भी हुआ है।
उम्मीद करता हूं कि Inflation से रिलेटेड या स्टैगफ्लेशन से रिलेटेड आपके जो ये डाउट है यहाँ पर क्लियर हुए होंगे। वीडियो समझ में आई है तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो से रिलेटेड आपको मैंने आपको बता दिया है कि पीडीएफ कहाँ मिलेगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ वीडियो ज्यादा पसंद आई है तो शेयर करें इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, अपने मित्र, मतलब दोस्त मित्र तो एक ही हो गए, अपने फैमिली के साथ, साथ ही साथ जो भी आप जानते हैं जो पढ़ रहे हैं उनके साथ, और चैनल को भी आप शेयर कर सकते हैं। Thanks for watching this.